अच्छे से हो जाए आशिर्वात हम करें अशिर्वात की जरूएत लिए आए तीन के भाग्यका धल्हरव्यक् grosal को मिलता ए पहला बेहन बेटी के भाग्यका दूसरा गव wynापता के भाग्यका थीसरा सन्त्रवर्हम्न के भाग वाग्यका अगर आपके घर बहनपातर यह अरो है एक माता मैं नहीं को चारा दिया है या उसके भाग्य का धन तुम को जरून दीनातर तुमारे घर में आया है तुम उसको बोजन बना कर खिला रहे हो उसके भागय का धन भटेगा नहीं उसके भागय का धन तुमको प्राप्त होगा यह तीन के भागय का धन कभी नहीं है पहला बेहन बेटी के भाग्यका, जोसरा गव माता के भाग्यका, तीसरा संत ब्रहम्मण के भाग्यका, ये कमी नहीं घटता, ये बढ़ता है, ये घटने वालों में असे नहीं है, अगर तुम्हारे घटने वाला नहीं है, वो बढ़कर ही तुम्हें मिले, तुम्हें गाय को अगर एक रोटी दिया है उसका भाग है तुमको प्रवलता में ही प्रदान करेगा किसी संत ब्राह्मन को अगर आपने एक गिलास पानी पिलाया एक अन्नका दाना खिलाया एक भोजन कराया तो उसका पुन्य आपको प्रवलता में प्राप्त होगा वो घटेगा नहीं यह बेटा हो गया बेटी नहीं है भकवान की करपा थे राफुझा कम करते हैं किसमत वाले नहीं होकर ऑगर फॉचा कि पुझा गया किसी ने पूचा की गुरदेव जिसके आपर बेटी नहीं होती, आप कहते हो उसका भाग्य अच्छा नहीं होता, ये बताओ, भगवान फिर बेटी क्यों नहीं देता, फिर उसको बेटी देना चाइए, हर एक बेटी के घर में एक बेटी तो देना ही चाहिए, अगर दो लड़के दिये हैं, तीन लड़के तो देना चाहिए हमने का गरुण पुराण में लिखा है कि भगवन जान करके नहीं देता है क्योंकि 94 तरह के नरक में से एक नरक ऐसा है जो कन्यादान करने वाले की छूट पाते हैं जिसने कन्यादान नहीं करा होता उस व्यक्ति को उस नरक में पढ़